कि बाबाजी के लिए बुल्डोजर ही जरूरी क्यों है कोल्ट क्यों नहीं है वहीं लोग से मैं कहता हूं आपको बोली मालने की जरूरत नहीं थी प्रसाशन था आपने खिच-खिच के मार दिया 36 यह सही है और कुछ पार्टी के नेता कुछ पार्टी के लोग यह कह रहे हैं कि वो जंडा लेरा रहा था यह गलत था ठीक है लेकिन मूर्तियों पर पत्थर क्यों फेके गया और डीजे क्यों रोका गया बाप बेटे में चर्चा हो रही थी कि बंदूग साप कर लो हालत दिगड़ी यह तो देख लेंगे नमस्कार आप देख रहे हैं विनय को उत्तर प्रदेश में नौव विधान सबा सीटों के लिए उप चुना होने हैं बहराईच हिंसा अब इसी नौव विधान सबा सीटों के इर्दगेर्द घूम रही है जहां एक तरफ समाजवादी पाल्टी यारोप लगा रही है कि ब समाजवादी पाल्टी चुनाव जीत रही है इसलिए यह बरगलाने की कोशिस है और कुछ नहीं तो दूसरी तरफ भारती जनता पाल्टी के राष्ट्री पवक्ता कहते हैं लोग समाजवाद चुनाव के बाद कुछ लोग यह कह रहे हैं कि हमारे ताकते बड़ी हैं कैसी जनता पाल्टी लगातार हिंदू को बरगलाने की कोशिस कर रही है तो वहीं समाजवादी पाल्टी जो की यहां की विपच्च की पाल्टी है वह लगातार हिंदू मुस्लिम को बताना चाहती है कि यह सिर्भाच्पा का खेल है लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता क्योंकि जान गई है काम नावरिक की 24 साल के क्यों वह उस घर के सिराग का क्या होगा वह घर का सिराग था 24 साल का वह तो चला गया और मैं इस घटना की निंद्र भी करता हूं ऐसा नहीं है क्योंकि देखिये अगर कोई भी हो जुलूज जा रहा हो गाना बज रहा हो इसमें विवाद होना इने चाहिए था पुलिस को थोड़ा अक्टिव होना चाहिए था यह विवाद काफ़ी निंदनी है तो मैं मान करता हूँ कड़ी से कड़ी सजा मिलना चाहिए इसमें जो और यही कारण रहा है कि वह नेपाल भाग चुका है और घटना के बाद घटना के बाद उसको सनक्चण भी मिला है अगर ऐसा है तो दोस्यों को सजादी जाए वह कोई भी ओ किसी भी पच्चकाव मुझे नहीं फरक पड़ता लेकिन हां 36 गोली किसी के सरीर में लगना 36 चर्रे मिलना करंट लगना पैर के नाखून खिचना यह बरबरता दिखाता है यह मांसिक्ता दिखाता है किसी विशेश समुदाय का वैसे मैं कभी धर्म पर नहीं बोलना चाहता क्योंकि देखिए यह भारत है भारत अखंड है हम सब एक हैं य मैं बोल रहा हूं वह जो वीडियो जो किसी के घर पर द्वाज अटा कर भगवा लाराया गया चाहिए चाल तो नहीं है सिर्फ वही वीडियो क्यों आरेल हुआ वही वीडियो क्यों क्लिप बनाई गई क्या यह सब सुनीयों जित तो नहीं है पत्थर कहां से आये चत्पे गोली चली है 36 चर्रे लगे हैं और सबसे बड़ी खबार दोस्तों जो अब्दूल अमीद के दुकान में एक लड़का काम करता था उसने एक इंटर्वियों में कहा था सुबा सुबा ही बाप बेटे में चर्चा हो रही थी बाप बेटे में चर्चा हो रही थी कि बंदूक साफ कर लो हालत बिगड़ी ये तो देख लेंगे जाज कर आई जाए पुलिस 10-15 की मात्रा में थी वहां क्या नालिज जानकाई नहीं थी पुलिस को अगर आपको पहले से जैसे मुहरम के जुलूस निकलते हैं या किसी बेदन से इलाके को पहले ही चिन्दित किया जाता है पुलिस कहां थी किसकी किसकी सनलित्ता है जाचो देखिए चुकि आप हिंदू है आप मुस्लिम है ये गलत बात आप सच का साथ दीजिए अगर हिंदू दोसी है तो उसको भी सजा मिलनी चाहिए अगर मुस्लिम दोसी है तो उसको भी सजा मिलनी चाहिए लेकिन सजा कानून देती है राम गोपाल मिस्टरा को जिस तरीके से खीज-खीज के मारा गया कानून उसके लिए होती है अगर वो गलत होता कुछ लोग कुछ विशेस लोग ये कहते हैं कि बाबा जी के लिए बुल्डोजर ही जरूरी क्यूं है कोर्ट क्यूं नहीं है वही लोग से मैं कहता हूँ आपको गोली मालने की जरूरत नहीं थी कोर्ट था पुलिस थी प्रसाशन था आपने खीज-खीज के मार दिया 36 चर सब्सक्राइब कर दोगे मुझे मैं बाते रखूँ अपनी मैं सच बोलता हूं बोलूंगा यह मेरी बात है अभी भी मैं बोल खुलके लेकिन हां मैं यह इभी अपील कर रहा हूं चाहे वह हिंदू हो सांती बनाय रखें आप सांती बनाये रखें यह देश को सांती से अमन से चलने दें आप हिंदू हैं आप मुस्लिमें ऐसा नहीं है मेरे मित्रता है मेरे मित्रमंडली में सब मुस्लिमी हैं लेकिन बहुत जंती है हमारी यह मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूं कि वह मारा गया इसलिए यह बोल रहा हूं कि आपने मारा उसे यह गलत बात है प्रसासन था सासन था उसे देता और कुछ पार्टी के नेता कुछ पार्टी के लोग यह कह रहे हैं कि वह जंडा लहरा रहा था यह गलत था ठीक है लेकिन भी तो गलत है खुलकर बोलो सिर्फ बोट बैंक की राज़ीति करना गलत बात है मैं बोलता हूं उसके खिलाफ हूं मैं कि सायद में वीजेपी का समर्थक नहीं हूँ सायद में किसी पाल्टी के लिए काम नहीं करता मैं वह पत्रकाइटा नहीं करता या मैं वह यूटूब चैनल नहीं रखता कि मैं किसी विशेज के लिए काम करूं ने मैं निस्पक्च हूँ और आज ये मेरी विचार दा रहा है मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ दोस्तों अगर आप को पसंद आया मेरी यह बाद चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सेर कीजिए नमस्कार